बहुत साल पहले एक छोटे से गाउं में दो आदमी एक दूसरे के पडोसी थे उनका नाम था मनू और धानू दोनों की ही छोटी छोटी छोपडियां थी बीच के सामने जिसमें दोनों अपनी बीवियों के साथ रहते थे दोनों ने ही अपने अपने छोटी से कमरे बनाए हुए थे मनू गरीबी के कारण दुखी रहता था अकसर उन्हें भूखा रहना पड़ता था इसी लिए हमेशा पूजा पाठ करता एक दिन एक पेड के देवता उसकी पूजा से खुश हो गए और उसके पास आए बताओ तुम्हे क्या चाहिए भले आदमी ओ ओ ओ ओ भगवान तुमने मेरी प्रात्रा सुन ली तुम्हे एक अच्छे आदमी हो लेकिन जल्दी से बताओ तुम चाहते क्या हो मैं अमीर आदमी बनना चाहता हूँ भगवान तथास तू सच मैं? लेकिन याद रहे, अमीरी इतनी आसानी से नहीं आती। मैं तुम्हें नहीं बताऊँगा तुम्हारी अमीरी तुम्हें कैसे मिलेगी। उसे तुम्हें खुद ही ढूंढना होगा। ठीक है भगवान, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मनु के बरामदे में बहुत लंबे लंबे नार्यल के पेड़ लगे हुए थे। लेकिन उसने इन पेड़ों के बारे में कभी ध्यान नहीं दिया था। जल्दी ही ये नार्यल पकने वाले हैं। क्यों न इस बार इन्हें तोड़ कर बेचाओ। इससे हमें पैसे मिल जाएंगे। ओ भागेवान अब हमें नार्यलों के बारे में सोचने की कोई जरूरत नहीं है। जल्दी हम अमीर आदमी बनने वाले हैं। बस देखती जाओ। लेकिन मनु को नहीं पता था कि भगवान ने अपनी कृपा इन्हीं नार्यल पर की थी। इसके जरीए भगवान परीक्षा लेना चाहते थे। ओ, बड़ी अचीब बात है। कल तक तो ये नार्यल छोटे छोटे थे। लेकिन आज ये बिल्कुल पके हुए लग रहे हैं। तुम्हें भी ऐसा लगता है। सच, क्या ये सच में इतनी जल्दी पक गए हैं। हाँ, तुम्हें ऊपा जाकर इन्हें तोड़ कर लाना चाहिए। जाओ, इन्हें बाजार में बेचाओ। औ, आज ही करना पड़ेगा। आज मन नहीं है। लेकिन नार्यल पक कए हैं, वो तुम्हारा इंतिजार नहीं करेंगे। आ नहीं, आज मेरा काम करने का मन नहीं है, और नारियल भाग थोड़े ही चाहेंगे, ये मैं कल करूंगा खैर, क्या आज तक किसी आलसी आदमी से कोई काम करा पाया है? लेकिन जब मनु अपना आलसी बना दिखा रहा था, उसी रात धानु अपने बरामदे में बैठा था दम दिदा, दम दिदा, कितनी खुब सूरत रात है, ऐसी रातों में चमतकार होते है, काश आज मेरे साथ भी कोई बढ़िया चमतकार हो जाए, काश मुझे भी आज कुछ छप पर फार के मिल जाए ये क्या था, क्या ये तो नारियल है, इतना पका हुआ है, इसमें तो बहुत मीठा पानी निकलेगा वा, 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 दो नारियल, दोनों मेरे ही बरामदे में आकर गिरे हैं, अब तो दोनों मेरे हैं, चलो, मनु को पता अभी नहीं चलेगा तुम मेरे लिए क्या लाए हो, नारियल हाँ भाग्यवान, ये दोनों मनु के पेर से गिरे हैं, ये हमारे बरामदे में आक गिरे थे तो हमें उसे बताना नहीं चाहिए क्यों, जो हमारे बरामदे में गिरा है, वो हमारा है, जाओ ये दोनों नारियल तोड़ के ले आओ, मैं ठंडा नारियल पानी पीने के लिए आतर हो रहा हूं ये क्या है? ओ भगवान, ये तो सोने का सिक्का है, इस नारियल में तो एक सोने का सिक्का है, मुझे यकीन था, कोई चमतकार होगा, जल्दी दूसरा भी तोड़ो दो नारियल में दो सोने के सिक्के, मैं तो बहुत किस्मत वाला हूं, मुझे पक्का यकीन है, कि उस पेड़ के हर नारियल में सोने का सिक्का है जरा सोचो तो सही, अगर हमें वो सारे सिक्के मिल जाएं, तो हम अमीर हो जाएंगे तुम देखती जाओ भाग्यवान, उस मनु को कभी पता नहीं चलेगा, कि इन नारियल में क्या है, तुम्हें अपने चालाग पती पर बहुत गर्व होगा अरे मनु, कितनी अच्छी सुवा है, है ना? हाँ धानु, लगता है, तुम्हारे नारियल पक गए है, क्या तुम इने तोड़ने वाले हो? पता नहीं, अभी काम करने का मन नहीं है धानु भाई, मुझे नहीं लगता, ये इन नारियल को कभी तोड़ेंगे आपको तो पता ही है, कि मेरे पती कितने आलसी आदमी है हाँ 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 हाँ, चिंता मत करो वैसे हर कोई नारियल के इतने लंबे पेड़ों पर नहीं चड़ सकता शायद उसे डर लगता है अगर तुम चाहो, तो मैं तोड़ कर ला सकता हूँ और हाँ, अगर तुम चाहो, मैं बाजार जाकर बेच भी आता हूँ और पैसे जाकर तुम्हें दे दूँगा क्या तुम करोगे? हाँ, बिल्कुल, कोई परेशानी नहीं है अगर तुम चाहो, तो मैं पूरा पेड़ खरीद लेता हूँ हाँ, तुम इतना सोच क्यों रहे हो मनू मैं तुम्हारी परेशानी भी खत्म कर दूँगा और तुम्हें तुम्हारे पैसे भी मिल जाएंगे नहीं, मैं पेड़ नहीं बेचूँगा माफ करना, मेरे दादा जीने लगाया था तुम तो जानते ही हो ठीक है, लेकिन ये नारियल तुम किसी को नहीं दोगे ठीक है, अब इतना तो कर ही सकते हो ठीक है, मैं तुम से बादा करता हूँ चलो, हाथ मिलाते हैं इस तरहा धानू और उसका परिवार आलसी मनू को लूटते रहे धानू पेर पर चड़कर नारियल तोड़ कर लाता और उन्हें बाजार में बेचने का नाटक करता लेकिन असल में वो उन्हें अपने घर के अंदर ले जाता और सच में हर एक नारियल से सोने का सिक्का निकालता और इस तरह मनू को धूखा देकर धानू और उसकी पत्नी अमीर होते चले गए वो जादूई पेड नारियल देता गया धानू उन्हें बेचता गया और उसका घर बड़ा होता चला गया और जल्द ही वो पूरे गाउं का सबसे अमीर आत्मी बन गया दूसरी तरफ गयी जिसे कोई अंदाजा नहीं था कुछ रुपए कमा कर खुश था जो से धानू से नारियल के बदले में मिलते थे लेकिन मनू की बीवी बहुत समझदार थी एक दिन धानू और उसकी बीवी इतने अमीर हो गए है कैसे समझ नहीं आता क्या पैसे आसमान से परस रहे है कड़ी मेनत करता है चलो भी हमें दूसरे लोगों की किसमत पे जलन नहीं करनी चाहिए मुझे किसी दरहा की जलन नहीं है लेकिन कौन सा काम मैंने उसे कोई काम करते नहीं देखा सिवाए हमारे नारियल बेचने के और सच में अब वो बहुत अमीर हो गया है तो फिर उसे हमारे नारियल बेचने की क्या जरूरत है लेकिन ये तो अच्छी बात है ना? नहीं? मुझे लगता है दाल में कुछ काला है जब से उसने हमारे नारियल बेचने शुरू किये है तभी से वो अमीर हुआ है ये आलसी बना छोड़ो और जाकर देखो मनू अरे एक बार तुम्हारे दिमाग में अगर कोई बात बैट गई तो भगवान भी उसे भुला नहीं सकता ठीक है आज राद चल कर देखते हैं वो दोनों वहाँ हैं चलो देखते हैं वो क्या कर रहे हैं मुझे बड़ा अजीब सा लग रहा है चुप रहो सुनो मुझे लगता है अब हमें एक बड़ा घर खरीद लेना चाहिए इस गाउ से बाहर शेहर के आसपास खरीद लेंगे खरीद लेंगे थोड़ा इंतजार करो मेरी रानी पहले जाओ और जाकर नारियल लेकर आओ जरा देखें तो सही कि आज हमने कितना कबाया है ठीक है तुमने देखा ये हमारे नारियल में सोने के सिक्के हैं यहीं तो मैं सोच रही थी कि ये ऐसे इतने अमीर कैसे बन गए सच में फिर तो ये सब हमारा है मैं जाकर अभी देखता हूँ धानो धोके बास तो इस तरह से तु अमीर बना है मेरे नारियलों में से सोना चुरा कर मुझे समझ में नहीं आ रहा तुम क्या कह रहे हो मनू मैंने सब देख लिया है जूट मत बोलो तुम्हारी सारी दौलत मेरी है दोके बास बखबास बंद करो और मेरे घर से बाहर निकल जाओ मैंने तुम्हारे नारियल खरी दे है तो उसके अंदर जो कुछ भी है वो मेरा है नहीं ये सब ठीक नहीं है वो सारे सोने के सिक्के मेरे चिंता मत करो, तुम फिर से भगवान से प्राथना करो, वो तुम्हारी मदद जरूर करेंगे उस रात उसने कठोर प्राथना की, काफी देर के बान भगवान फिर से सामने आए क्या हुआ मनू, मैं हमेशा इस तरह से नहीं आ सकता, दुनिया में बहुत सारे लोग हैं जिने मेरी जरूरत है हे भगवान, आप मेरी मदद कीजिए, धानू मेरे सोने के सिक्के चुराता रहा है मैं जानता हूँ, मैंने सब देखा है, लेकिन इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता, ये सब तुम्हारे आलसी पन के कारण हुआ है, जो हो गया, सो हो गया लेकिन भगवान ठीक है, क्योंकि तुम्हें एक भले आदमी हो, मैं तुम्हारी मदद करूँगा, लेकिन तुम्हें वादा करना होगा, कि तुम पूरी मेहनत से काम करोगे वादा करता हूँ तुम खुद अपने पेडों पर चड़ोगे? हाँ, भगवान, जरूर, मैं करूँगा, लेकिन मैं उस चोर धानु को सबक सिखाना चाता हूँ चिंता मत करो, वो एक धोखे बाज है, उसे अपने किये का फल जरूर मिलेगा उस रात अब मनु मुझे अपने नारियल नहीं बेचेगा, अब से मुझे इन्हें चुराना पड़ेगा भगवान, जल्दी करो, मैं नारियल ले आया हूँ, जल्दी से तोड़ो इन्हें यहां ले आओ क्या हुआ, क्या हुआ यहां, यहां नारियल में तो बिच्छों है फे भगवान, भागो, भाग्यवान, अरे भागो, भागो नहीं, ऐसा मत करो, हमें इन बिच्छों से बचाओ, मनु मैं ऐसा क्यूं करूँ? यह सब तुम्हारे नारियल में थे लेकिन तुमने तो कहा था कि नारियल की अंदर जो कुछ भी है, वो तुम्हारा है, है ना? अलविदा धानू, बिच्छों के साथ मजे करो धानू और उसकी बीवी को अपनी गलती का एहसास हुआ, बिच्छों ने उन्हें बहुत परिशान किया, लेकिन जब वो चले गए, उन्होंने मनों से जाकर माफी मांगी और उन्होंने अपनी दौलत को उनके साथ बांग लिया, दोनों परिबार खुशी-खुशी रहने और जब उनके पास काफी धन हो गया, उन्होंने बाकी के सोने के सिक्के दूसरे गाउं वालों में भी बांट दिये, नारियल का पेर जब तक रहा, उसके नारियल से सोने के सिक्के निकलते रहे हाई, मैं हूँ शाइनी, अगर आप मुझे ऐसे ही देखना चाहते हैं, तो इस वीडियो को जरूर शेर करें, और हाँ, इस चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूले